तो हेलो भाई स्वागत आप सभी का चैनल की एक और वीडियो में और आज हम इस वीडियों बनाने वाले हैं एक ग्रे कलर का शेड जैसा कि आप देखे रहेंगों इस सेट कार्ड में बहुती सारे ग्रे कलर के शेड हैं लेकिन जो सेड हम बनाने वाले हैं वो है इसमोग ग्र तो इस कलर को हम बनाने वाले हैं एशियन पेंट्स अपैक्स डस्ट प्रूफ में कॉइन्टिटी होने वाली है कलर की एक लीटर तो पैकिंग आप देख सकते हैं पैक्स की कुछ इस तरह से होती है तो अब बिना टाइम बेस्ट किये डब्बे को खोलते हैं और कलर मनाते हैं तो तीन तरह के कलर हम इसमें डाल चुके हैं इसमों ग्रे कलर बनाने के लिए जो की है ब्लैक और ब्लू और हलक आसा मैजंता कलर शेड देने के लिए तब इसको बंद करके अच्छे से शेक करते हैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं फिर दिखाते हैं आपको कलर का फाइनल उट्पुट झाल तो आप देख सकते हैं तो आप देह सकते हैं कितना प्यारा कलर का शेड बं चुका है इसे में गरे को बोलते हैं और एक प्रोपर शेडे यह गरगार का है डार्क डार्क ग्रे आप इसको थोड़ा लाइट भी कर सकते हैं इसमें वाइट मला सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं आगे और इसको हम एक जीने पर करने वाले हैं एक रैम्प है वो एक तरह का रैम्प है जिस पर हम इसको यूज़ करेंगे तो हम डब्बे को खोल कर एक बड़े ब तो एक लीटर में आप देखेंगे कि इसकी एक लीटर में मतलब कितनी जगह में यह हो जाएगा तो इसको जल्दी से मिक्स करते हैं पानी मिलाकर और इसको यूज करना सुरू करते हैं करते हैं स्कार्णी प्रया करते हैं झाल झाल तो फाइनली हमारा कम कंपलीट हो चुका है और आप देख रहे हैं कि कितनी अच्छी फिनिसिंग आ रही है इसकी अपेक्स हमेशा अपनी क्वालिटी के लिए ही जाना जाता है और जहां भी आपकी पैर रखने कि ऐसी जगह हो या पैलकारी टाइप हो आपको जीने पर कभी करना हो तो आप हमेशा अपेक्स डस्ट प्रूफ या अपेक्स टाइल गार्ड का इस्तमाल कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिसिंग है तो आज की वीडियो मसत नहीं देखने के लिए बहु अच्छी